dream11 में एक न्यू बैकअप फीचर आया है। अब इसका हमें क्या फायदा, क्या इस फीचर से हम एक करोड़ दो करोड़ रुपए जीत सकते हैं? आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बैकअप फीचर के बारे में सब कुछ जानेंगे। अगर आप dream11 यूज करते हो तो ये फीचर के बारे में जानना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ये फीचर के बारे में मिस कर दिया, समझ लो आपको हमेशा dream11 में लॉस ही होगा। तो इसलिए ये वीडियो को पूरा ध्यान से देखना। इस फीचर के बारे में मैं आपको फुल डिटेल यानी कि पूरा डिटेल जो है वो देने वाला हूं। तो चलो आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ये फीचर हमें क्यों दिया गया है dream11 के तरफ से। तो देखो, ये फीचर इसलिए दिया गया है, मान लो दोस्तों हम जो है वो कभी टीम बनाते हैं dream11 पे और मान लो मैच एक घंटा बाद है, टीम हमने अभी ही बना लिया। अब उसमें से कौन सा प्लेयर खेल रहा है कौन सा प्लेयर नहीं खेल रहा है ये लाइनअप के बाद ही पता चलता है। लेकिन मान लो जिस टाइम लाइनअप आया उस टाइम हम घर पे नहीं रहे, हमारा मोबाइल हमारे पास नहीं रहा, तो लाइनअप तो है वो तो चला जाएगा, जो प्लेयर नहीं खेल रहा है वो भी हमारे टीम में सिलेक्ट हो जाएगा। तो ऐसे में जो है वो हमारा वो टीम जो है वो खराब हो जाएगा और हम कभी भी विन नहीं कर पाएंगे। तो हमें जो है वो बैकअप ऑप्शन मिला है चार प्लेयर को सिलेक्ट करने का। चार प्लेयर अगर हमारे टीम में नहीं खेल रहे हैं तो उसके जगह पे जो चार प्लेयर हम ऐड करेंगे, जो बैकअप ऐड करेंगे, वो प्लेयर वहां पे खेलने लगेगा। तो इस फीचर को हम बारीकी से समझेंगे। चलते हैं हम अपने dream11 के टीम पे और वहां पे एक टीम क्रिएट करके आपको लाइव वहां पे दिखाते हैं कि कैसे बैकअप ऑप्शन को यूज किया जाता है। दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू वॉच करना।
तो यहाँ पे जो है वो हम एक टीम को क्रिएट कर लेते हैं। ये कोई भी मैच हो जिसमें आपको बैकअप ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ से हम एक टीम को प्लेयर को सिलेक्ट करके यहाँ पे टीम को क्रिएट कर लेते हैं और उसके बाद हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पे मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन में सिलेक्ट कर लिया, हमारा टीम जनरेट हो चुका है। अब मान लो इसमें से लाइनअप में कुछ प्लेयर ऐड नहीं हो पाएंगे, कुछ प्लेयर नहीं खेल रहे हैं, तो हमें इसके लिए बैकअप जो है वो यहाँ पे ऐड करना होगा। तो बैकअप ऐड करने के लिए करना क्या होगा, हमें नीचे में एक न्यू बैकअप का ऑप्शन मिलता है, या फिर आप बैक आओगे ना तो आपको बैक स्क्रीन पर भी एक बैकअप का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे देख लो ऐड करने का। सो यहाँ पे ऐड बैकअप के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे चार प्लेयर को सिलेक्ट कर लेना है। मान लो जो प्लेयर यहाँ पे चार सिलेक्ट कर रहे हो तो आपके टीम में लाइनअप में कोई प्लेयर नहीं आया है, वो प्लेयर जो है वो अपने आप यहाँ पे ऐड हो जाएगा। तो चार प्लेयर को आपको सिलेक्ट कर लेना है। ये बैकअप के लिए रेडी हो चुका है। अब जो प्लेयर आपके टीम से नहीं खेलते हैं, लाइनअप आप चेंज नहीं कर पाते हो, उसके बाद ये चारों प्लेयर जो है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। चारों में से कोई एक प्लेयर ऑटोमेटिक ऐड कर दिया जाएगा। अगर आपके टीम में चार प्लेयर नहीं खेल रहे हैं तो चारों को चारों ऐड कर दिया जाएगा। तो ये बैकअप ऑप्शन काफ़ी अच्छा फीचर दिया गया है dream11 के तरफ से। इसके कारण मुझे काफ़ी लॉस हो रहा था, मैं भी ड्रीम टीम बनाता था और मुझे लॉस होता था, अब लॉस नहीं होगा।
तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको बैकअप फीचर के बारे में पता चल गया होगा जो dream11 पे न्यू अपडेट में आया है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।